गौरैया का स्री कृष्ण पर विश्वास। जब उस पेड को उखाड़ा जा रहा था तो उसका घोंशला जमीन पर गिर गया। लेकिन चमतकारी रूप से उसकी संताने अनहोनी से बच गई। लेकिन ओ अभी बहुत छोटे होने के कारण उड़ने में असमर्थ थे। तभी उसने कृष्ण को अरजुन के साथ वहां आते देखा। वे यूध के मैदान की जाच करने और यूध की सुरुवात से पहले जितने की रण नीती तयार करने के लिए वहां गय थे। उसने कृष्ण के रथ तक पहुचने के लिए अपने छोटे पंख फढ़ फढ़ाए और किसी प्रकार स्री कृष्ण के पास पहुची। हे स्री कृष्ण कृपया मेरे बच्चों को बचाएं क्योंकि लड़ाई सुरू होने पर कल उन्हें कुचल दिया जाएगा। सर्व ब्याफी भगवान बोले मैं तुम्हारी बात सुने रहा हूँ लेकिन मैं प्रकीरती के कानून में हस्त छेप नहीं कर सकता। गौरेया ने कहा हे भगवान मैं जानती हूँ कि आप मेरे उद्धार करता हैं। मैं अपने बच्चों के भाग्य को आपके हाथों में सौपती हूँ। अब यह आपके उपर है कि आप उन्हें मारते हैं या उन्हें बचाते हैं। काल चक्र पर किसी का वस नहीं है। कृष्ण ने एक सधारन ब्यक्ति की तरह उससे बात की। जिसका आसे था कि वहाँ ऐसा कुछ भी नहीं था जिसके बारे में ओ कुछ भी कर सकते थे। गवरेया ने विश्वास और स्रधा के साथ कहा। कहा प्रभु आप कैसे और क्या करते हैं ओ मैं नहीं जान सकती। आप स्वयम काल के नियंता हैं यह मुझे पता है। मैं सारी इस्थिती एवं परिस्थिती एवं स्वयम को परिवार सहित आपको समर्पन करता हूं। भगवान बोले आपने घोंसले में तीन सप्ताह के लिए भोजन का संग्रह करो। गवरईया और स्री कृष्ण के संबाद से अनभिग्य अरजुन गवरईया को दुर भगाने की कोशिस करते हैं। गवरईया ने अपने पांखों को कुछ मीनटों के लिए फुलाया और फिर अपने घोंसले में वापस चली गई। दो दिन बाद संख के उद्ध घोष से युध सुरू होने की घोषना की गई। स्री कृष्ण ने अरजुन से कहा कि अपने धनुष और बान मुझे दो। अरजुन चौका क्योंकि कृष्ण के ने युध में कोई भी हतियार नहीं उठाने की सपत ली थी। इसके अतिरिक्त अरजुन का मानना था कि वह ही सबसे अच्छा धनुर्धर है। मुझे आज्या दें। भगवान अरजुन ने द्रिड विश्वास के साथ कहा। मेरे तीरों के लिए कुछ भी अवेधन नहीं है। चुपचाप अरजुन से धनुष लेकर कृष्ण ने एक हाथी को निशाना बनाया। लेकिन हाथी को मार के नीचे गिराने के बजाय तीर हाथी के गले की घंटी में जाट टकडाया। और एक चिनगारी सी उड़ गई। अरजुन ये देखकर अपनी हसी नहीं रोक पाए कि कृष्ण एक आसान सा निशान चुक गए। क्या मैं पर्यास करूँ। उसने स्वयम को प्रस्तुत किया। उसकी प्रतिकिरिया को नजर अंदाज करते हुए। श्री कृष्ण ने उन्हें धनुस वापस दिया और कहा कि कोई और करवाई आवश्यक नहीं है। लेकिन केशव आपने हाथी को क्यों तिर मारा। अरजुन ने पूछा। क्योंकि इस हाथी ने उस गवरईया के आसरे उसके घोंसले को जोकी एक पेड़ पर था उसको गिरा दिया था। कौन सी गवरईया अरजुन ने पूछा। इसके अतिरिक्त हाथी तो अभी स्वस्थ और जीवित है। केवल घंटी ही तूटकर गिरी है। अरजुन के सवालों को खारिज करते हुए क्रिश्ण ने उसे संख फूखने का निर्देश दिया। युद्ध सुरू हुआ। अगले अठाड़ा दिनों में कई जाने चली गई। अंत में पांड़ों की जीत हुई। एक बार फिर क्रिश्ण अरजुन को अपने साथ सुदूर छेतर में भ्रहमन करने के लिए ले गए। कई सौ अभी भी वहाँ हैं जो उनके अंतिम संस्कार के इंतिजार कर रहे हैं। जंग का मैदान गंभीर अंगो और सीर बेजान सीडियों और हाथियों से अटा पड़ा था। क्रिश्ण एक निश्चित अस्थान पर रुके और एक घंटी जो की हाथी पर बांधी जाती थी उसे देखकर विचार करने लगे। अरजुन उन्होंने कहा क्या आप मेरे लिए यह घंटी उठाएंगे और इसे एक तरफ रख देंगे। निर्देश बिल्कुर सरल था किन्तु अरजुन के समझ में नहीं आया। आखिरकर विसाल मैदान में जहां बहुत सी अन्य चीजों को साफ करने की जरूरत थी। क्रिश्ण उसे धातु के एक टुकडे को रास्ते से हटाने के लिए क्यों कहेंगे। उसने प्रस्ण वाचक दिरिष्टी से उनकी ओर देखा। हाँ यह घंटी। क्रिश्ण ने दोहराया। यह वही घंटी है जो हाथी की गर्दन पर पड़ी थी। जिस पर मैंने तिर मारा था। अरजुन बिना किसी और सवाल के भारे घंटी उठाने के लिए नीचे जुका। जैसे ही उन्हों ने इसे उठाया। उसकी हमेशा के लिए जैसे दुनिया बदल गई। एक, दो, तीन, चार और पांच। चार हिवा पक्षियों और उसके बाद एक गवरेया उस घंटी के नीचे से निकले। बाहर निकल के मा और छोटे पक्षी क्रिष्ण के इर्द गिर्द मर्डराने लगे। यह वं बड़े आनंद से उनकी परिकर्मा करने लगे। मुझे च्छमा करें, हे क्रिष्ण, अर्जुन ने कहा, आपको मानों सरीर में देखकर और समान्य मनुस्यों की तरह बेहवार करते हुए, मैं भूल गया था कि आप वास्तों में कौन हैं। आए, हम भी तब तक इस घंटी के नीचे विश्राम करें, जब तक यह हमारे लिए उठाई न जाए। दोस्तों यह कहानी आपको कैसी लगी कहानी को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन का बटन दबा दें। जिससे की जो वीडियो में अप्लोड करें, सबसे पहले आप तक महुश सके। अब हम लोग अगले वीडियो मिलेंगे।